हाई गाईज वेल्कम बेक टू माई चैनल मैं हूँ सुगम और मेरे चैनल पर फिर से एक बार अपका स्वाकत है तो थोड़ा सा घर की जो है दिवाली की सपाई चल रही थी जिसकी वज़े से मैं दो दे से वीडियो शेयर नहीं कर पाई उसके लिए सॉरी सॉरी बिकॉस तो अबढ़ कोई भी अपका से अपका से लिए ताफ बोगा प्यारा सा घर को भी मैं आप लोगे साथ आज या कल में शेयर कर दूंगे क्योंकि एडिट हो जाएगा तो मैं भी शेयर कर दूंगे तो फटा-फट से चैक आउट करिये जाके लिंक मैं रिंक ने कि हम अपने आपको मैदे से खाना को नहीं रोग पाएंगे या फिर मिठा खाने से नहीं रोग पाएंगे क्योंकि I know मैं पूरी तरह से अंडरस्टाइन करती हूं कि फेस्टिवल सीजन में आप मिठाई से दूर नहीं रह सकते आप मैदे से दूर नहीं रह सकते और एक चीज में बताना चाहूंगी कि इन सारी चीजों से कर आप दूर नहीं रहोगे तो आपकी आथे पूरी तरह से ब्लॉक हो जाएंगी आथों में पूरी तरह से गंदिगी की पढ़ चली जाएगी हमें क्या एक हटना है की हमें उन आतों को घड़ड़ड़ड़ की साफ करना है जसे आप अपने बर्तनों की सकॉप rye ayat से साफ करते है तो में क्या इसलिए इस वीडियो को पहले और सारे topic थे लेकिन इस वीडियो को मैंने इसलिए भेहलाना जरूरी समझा because festival season आप अच्छे से इंज्वाइ कर पहो हो festival season में आपको पेप्ट की दिकत ना हो festival season में आपको गैस्टिक प्रॉब्लम ना हो festival season आप बहुत अच्छे से इंज्वाइ कर और ऐसा नहीं है कि आप बिमार पर जाओ तो जी हाँ आज मैं बताऊंगी कि स्कॉच ब्राइट की तरह आप अपनी आथो किस तरह से रगड रगड के साफ करिये तो बहुत ही अच्छा सा है सिर्फ आपको फिल्हाल इसे तीन दिन लेना है इसे जाद आप मत इसे प्रिपर करियेगा क्योंकि यह बहुत गहराई से साफ करेगा जैसे मैं बोल रही हूं कि स्कॉच ब्राइट की तरह साफ करेगा और बहुत ही अच्छे से साफ करेगा तो एक बर ट्राइजरूब करियेगो और देखेगा किस तरह से जाट से आपका जो है तो इतना शस्पेंस नहीं क्रियेट करती हूं और मैं सस्पेंस बिने क्रियेट करीएँ तो इसके लिए आपको लेना है सुहागा यानि कि बोरेक्स पंसारी के दुकान पर जाएए 20 रुपय का लेकिया यह बहुत असानी से नल जाएगा इस तरह से दिखता है इसे आप घर में मिक्सी में पीस लीजे कूट लीजे देन उसके बाद आपको इसे तवे पे रोस्ट करना है जब आप इसे तवे पे डालेंगे तो यह हलका सा पानी छोड़ेगा पानी छोड़ने के बाद आप इसे रोस्ट करिए जब चिटट के आवाज आना बंद हो जा तो फ्रेंड इस सुहागा पंट को लेना है आपको इसके लिए 2 से 2 ग कूरी दो चमछ आपको चिर्फ पानी लेना है और यह को चन्नी के बड़ मैं हम शुरुबधे नी आफको यह ज्लिया है इतना रोसकर & कांच के बरतन नहीं खाना खाने की 10 मिनट पहले आप इसे ले सकते ही और 3 दिन बाद अगर आप इसे प्रिपर करते हैं आपको लगता है कि अभी भी है पेट में कुछ तो तो आप इतना ज़्यादा अच्छा और मैजिकल होने वाला है एक चीज में बहुत ध्यान से बताना चाहूंगी कि यह जो सुहागा है यह अच्छे से रोस्ट हो जाना चाहिए विदाउट रोस्ट नहीं होना चाहिए और यह जलेगा कभी नहीं क्योंकि इसकी ऐसी प्रॉपर्टी होती है कि आप तवे पे इसको चाहे जितनी दिर डाले रही है यह अब ही नहीं जलेगा कर दो होती है यह जलेगा है